ओके, तो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम जानेंगे कि methods for the resultant force क्या क्या है। मतलब एक forceSystem में Resultant Force निकालने के लिए क्या क्या मेथड यूज़ किए जाते हैं, इस वीडियो में हम जानेंगे। तो अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं इस engineeringmechanics playlist का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से इसे विजिट कर सकते हैं। और अगर आपको ये PPT और हैंड रिटन नोट्स चाहिए इस सब्जेक्ट के, तो आप Playlist में भी जा सकते हैं और या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर पिन कमेंट सेक्शन से इसे डाउनलोड कर सकते हैं, मैं लिंक दे दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले क्या है ना, methods for the Resultant Force. जो Resultant Force निकालने के लिए क्या-क्या मेथड्स यूज किए जाते हैं। फर्स्ट टू मेथड्स है, वन इज Graphical Method और another one is Analytical Method. जो Graphical Method है उसे, उसमें मतलब हमें ड्रॉ करके, ग्राफ में ड्रॉ करके निकालना पड़ता है Resultant Force को। और जो Analytical Method है वो एक प्रॉब्लम सॉल्विंग टाइप का मेथड है, मतलब इसमें फार्मूला यूज़ करके ड्राइंग ग्राफ को देख के हमें, अ, उसका Resultant Force को निकालना पड़ता है। और Analytical Method थोड़ा इजी होगा, Graphical Method का ज़्यादा यूज़ किया नहीं जाता क्योंकि ग्राफ या ड्राइंग करके यूज़ किया जाता है, इसलिए Analytical Method हमारा सभी टाइप में मतलब प्रॉब्लम सॉल्विंग में यूज़ किया जाता है Analytical Method को। तो ये जो पांच टाइप के हमारा मेथड्स है जो कि ग्राफिकल और Analytical Method के अंडर आते हैं, तो हम आज पढ़ेंगे ये फर्स्ट तीनों को पढ़ेंगे। जो है फर्स्ट है पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस। इसमें क्या होता है ना, दो फोर्सेस को, दो फोर्सेस के, दो फोर्सेस के, अ, क्या ना Resultant को निकालते हैं पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस में, और ये Graphical Method के अंडर में आता है। फिर आता है ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस में, इसमें भी दो फोर्सेस के Resultant को निकालते हैं, ये भी Graphical Method के अंडर आता है। फिर आता है पॉलीगॉन लॉ ऑफ फोर्सेस। इसमें क्या होता है ना, दो से ज़्यादा मतलब सेवरल नंबर ऑफ फोर्सेस होंगे, उसका हमें Resultant निकालना पड़ेगा और वो ये Graphical Method के अंदर आता है। फिर आया कॉसाइन लॉ मेथड और method of resolution. Cosine law method है वो टू फोर्सेस के अंदर आता है, मतलब दो फोर्स का हमें Resultant निकालना पड़ता है, ये Analytical Method का अंडर आता है। फिर method of resolution जो है उसमें क्या होता है ना, नंबर ऑफ फोर्सेस होते हैं, दो फोर्सेस नहीं मतलब नंबर ऑफ फोर्सेस होंगे, उसका हम Resultant Force निकालेंगे और ये Analytical Method के अंडर आता है। जो लास्ट टू है कॉसाइन लॉ मेथड और method of resolution, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये दोनों को हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे फर्स्ट तीनों को, Graphical Method को, नेक्स्ट वीडियो में Analytical Method को। ओके, फर्स्ट आ गया क्या है ना, पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस, जो कि सिर्फ दो फोर्सेस के लिए एप्लीकेबल है, मतलब दो फोर्स का हम Resultant निकाल सकते हैं इससे। क्या कहता है ना, if two forces acting simultaneously on a particle be represented in magnitude and direction by the two adjacent sides of a parallelogram, their resultant must be represented in magnitude and direction by the diagonal of the parallelogram which passes through their point of interaction. मतलब ये क्या कहता है, हिंदी में समझते हैं कि अगर दो फोर्सेस एक ही साथ एक पार्टिकल में एक्ट कर रहे हैं और दोनों फोर्सेस ऐसे एक्ट करें कि जैसे वो एक चार मतलब पैरेललोग्राम का दो एडजेसेंट साइड हो, अगर आप समझ नहीं पा रहे हैं तो मैं बता रहा हूँ, देखिए वेट, ये जो लेफ्ट साइड का फिगर है ये है, ये एक पैरेललोग्राम है, ये एक पैरेललोग्राम है। और जो हमारा स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि दो फोर्सेस जो होंगे वो ऐसे एक्ट कर रहे होंगे कि वो दो एडजेसेंट साइड होंगे पैरेललोग्राम के। ये एक पैरेललोग्राम है और एडजेसेंट साइड मतलब क्या कह रहा है कि, अ, दो साइड जो एक ही साथ, मतलब एक ही साथ एक्ट कर रहे होंगे, ये, ये दोनों एडजेसेंट साइड होंगे। फिर क्या हो, क्या होगा ना, ये, ये साइड और ये साइड ये भी एडजेसेंट साइड होंगे, ये साइड ये साइड एडजेसेंट साइड होगा, फिर ये साइड ये साइड एडजेसेंट साइड होगा। मतलब दो साइड जो एक दूसरे के साथ कनेक्ट होंगे उस दोनों को हम एडजेसेंट साइड कहेंगे। तो ये लॉ कह रहा है कि जो भी दो फोर्सेस पैरेललोग्राम का एक एडजेसेंट साइड होंगे, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दिए गए होंगे उसके साथ, तो उनका जो रिजल्टेंट निकलेगा वो कैसे निकलेगा ना, तो रिजल्टेंट होगा वो ये जो पैरेललोग्राम का डायगोनल होगा। मतलब अगर हम देखेंगे ये जो एक पैरेललोग्राम है, ये पैरेललोग्राम का लगभग मान लीजिए ये दो फोर्स दिए गए हैं, तो ये दोनों का हम रिजल्टेंट कैसे निकलेंगे, तो इन दोनों का रिजल्टेंट कैसा होगा ना, ये है, ये एक डायगोनल है। डायगोनल मतलब जो दो कॉर्नर को ज्वाइन करते हैं उसे डायगोनल कहते हैं। तो ये एक फोर्स हो गया, ये एक फोर्स हो गया, और ये एक पैरेललोग्राम का एडजेसेंट साइड में भी है, तो ये इनका जो डायगोनल होगा वो होगा इनका रिजल्टेंट आर, ये है इनका रिजल्टेंट हो गया। इसी को हम राइट साइड फिगर में अच्छे से जानते हैं कि मान लीजिए ये, तो देखिए ये है एक फोर्स पी और यहाँ पे ये एक फोर्स है क्यू। ओके, ये एक फोर्स हो गया पी और एक फोर्स हो गया क्यू। तो और ये दोनों ही है क्या एक पैरेललोग्राम का है, ये एक पैरेललोग्राम ना, एक पैरेललोग्राम में दिखाई दे रहा है जो डॉटेड लाइन में है पैरेललोग्राम का, मतलब जो चारों तरफ दिखा रहा है, चारों कॉर्नर दिखा रहा है, ये एक पैरेललोग्राम है। तो पैरेललोग्राम के दो फोर्सेस हो गए, तो इन दोनों का हम डायगोनल कैसे निकालेंगे, डायगोनल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक कॉर्नर, कॉर्नर में एक डायगोनल निकालना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा रिजल्टेंट। जैसे यहाँ पे ग्रीन कलर में जो डायगोनल है आर, आर ये एक डायगोनल है, तो ये हो गया इसका डायगोनल। बहुत ही ईजी है, बस इसका यूज़ ज़्यादा नहीं किया जाता क्योंकि ये Graphical Method में है। ओके, हो गया parallelogram law of forces. Next हम जानेंगे क्या ना, ट्रायंगल लॉ। ओके, तो ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस क्या कहता है ना, it states that if two forces acting simultaneously on a particle be represented in magnitude and direction by the two sides of a triangle taken in same order, the resultant may be represented in magnitude and direction by the third side of the triangle taken in opposite order. मतलब पैरेललोग्राम लॉ में जो कहता था ट्रायंगल लॉ में भी सेम है, बस वहाँ पे पैरेललोग्राम था, यहाँ पे ट्रायंगल हो जाएगा। वेट दिखाता हूँ। आ, ये कह रहा है कि अगर एक ट्रायंगल में, एक ट्रायंगल में दो फोर्सेस काम कर रहे हैं, वो भी एडजेसेंट साइड में, ये, ये हो गया, ये एक बड़ा सा ट्रायंगल हो गया और इस ट्रायंगल में दो फोर्सेस काम कर रहे हैं, दो फोर्सेस मान लीजिए काम कर रहे हैं, ये हो गया फर्स्ट फोर्सेस, फर्स्ट फोर्स हो गया पी वेक-, पी वेक्टर का और ये दूसरा फोर्स हो गया क्यू वेक्टर का, और दोनों क्या है सेम ऑर्डर में काम कर रहे हैं। सेम ऑर्डर मतलब यहाँ पे देखिए जो एरो मार्क है ऊपर की तरफ है, मतलब राइट साइड की तरफ है, और यहाँ पे बी का जो आर, क्यू का जो एरो मार्क है ये भी एक ही तरफ है, मतलब ये दोनों एक ही तरफ काम कर रहे हैं। इसको बोलते हैं क्या ना, सेम ऑर्डर में काम करना। जो आर, दोनों ट्रायंग-, ट्रायंगल का जो दो एडजेसेंट साइड है दोनों ही सेम ही ऑर्डर में काम कर रहे हैं। तो इनका Resultant कैसे निकलेगा, तो इनका Resultant निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक, एक जो ट्रायंगल बनाना पड़ेगा और इसका थर्ड साइड ड्रॉ करना पड़ेगा। थर्ड साइड मतलब ये जो आर है, आर, आर जो वेक्टर है ये हो गया इनका Resultant Force, और जो थर्ड साइड होगा उसी को ही हम क्या बोलेंगे ना, Resultant Force बोलेंगे। ओके, और ये क्या होगा, ये सेम ऑर्डर में नहीं होगा, जैसे ये दोनों सेम ऑर्डर में थे ये सेम ऑर्डर में नहीं होगा, ये अपोजिट ऑर्डर में होगा इस साइड, समझ रहे हैं, मतलब सेम ऑर्डर और अपोजिट ऑर्डर समझ रहे हैं ना। अगर ये सेम ऑर्डर में होता तो फिर ये जो ट्रायंगल का जो एरो है इस तरफ नहीं होगा बल्कि इस तरफ होता, अगर ये सेम ऑर्डर में होता, पर ये सेम ऑर्डर में नहीं होगा, अपोजिट ऑर्डर में रहेगा, इसलिए इसे उस तरफ देखता दिखा रहे हैं। ओके, ये तीनों जो ट्रायंगल लॉ, पैरेललोग्राम लॉ, ये तीनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि Graphical Method है। मेन जो इंपॉर्टेंट आएगा वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा, कॉसाइन लॉ मेथड, उसमें हम ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ज़्यादा फोकस देंगे। तो अब आया क्या ना पॉलीगॉन लॉ ऑफ फोर्सेस। वो दोनों लॉ में क्या करते थे हम, सिर्फ दो फोर्सेस के लिए यूज़ किया जाता था, फॉर टू फोर्सेस, यहाँ पे भी ओनली फॉर टू फोर्सेस। पर पॉलीगॉन लॉ ऑफ फोर्सेस में क्या है ना, अप्लाई टू सेवरल फोर्सेस, मतलब नंबर ऑफ फोर्सेस को यूज करते हैं इसमें। कैसे, देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो एक forceSystem है, forceSystem है क्या, चार फोर्सेस यहाँ पे, चार फोर्सेस यूज किए गए हैं और सब क्या है कॉन्करेंट है, मतलब एक पॉइंट से, एक पॉइंट से ये चारों फोर्स निकले हैं, अलग-अलग हुए हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हम Resultant Force कैसे निकलाएंगे, निकालेंगे। फर्स्ट हमें क्या करना पड़ेगा, ड्रॉ करना पड़ेगा। फर्स्ट हमें ऐसे ही जैसे लेफ्ट साइड में है वैसे ही एक पी पॉइंट ड्रॉ करना पड़ेगा। फिर उस पी पॉइंट में हम एफ वन को ड्रॉ करेंगे, एफ वन को ड्रॉ करेंगे। फिर एफ वन को ड्रॉ करने के बाद एफ टू, एफ टू जितने भी एंगल में है यहाँ पे एफ वन पे, उतना ही हम यहाँ पे एफ वन से एफ टू उतना ही एंगल में लेके ड्रॉ करेंगे। ओके, ड्रॉ करेंगे। फिर आया क्या ना एफ थ्री, एफ थ्री यहाँ पे एफ टू के साथ जितने भी एंगल में है और इसका मैग्नीट्यूड डायरेक्शन लेके हम यहाँ पे एफ टू का भी उतना ही एंगल में लेके एफ थ्री का एफ थ्री ड्रॉ करेंगे। एफ थ्री ड्रॉ हो जाने के बाद फिर आया क्या एफ फोर की वाली, एफ फोर यहाँ पे एफ थ्री से जितना भी एंगल में है उतना ही एंगल यहाँ पे लेके एफ फोर ड्रॉ करेंगे। फिर सब ड्रॉ होने के बाद एफ फोर जब चारों जो ड्रॉ हो जाएगा F one, F one, F two, F three, F four चारों ड्रॉ हो जाने के बाद हम क्या करेंगे ना, ये जो एफ फोर के एंडिंग पॉइंट को पी पॉइंट से ज्वाइन कर लेंगे।
ओके, तो जो आर को आर जो यहाँ पे मिलेगा पी पॉइंट से पी को इस पॉइंट से जॉइन करने के बाद जो मिलेगा वो होगा R bar resultant force, resultant force हमें मिल जाएगा। और यहाँ पे एक बात हमें अच्छे से याद रख देनी चाहिए कि ये सब क्या है ना सेम ऑर्डर में होंगे, F one, F two, F three, F four, ये सब सेम ऑर्डर में होंगे, पर जो आर रिजल्टेंट निकलेगा वो अपोजिट ऑर्डर में रहेगा। यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे ये अपोजिट ऑर्डर में है, आर अपोजिट ऑर्डर में है, एफ, एफ फोर इस ऑर्डर में है, एफ थ्री इस ऑर्डर में, एफ टू, एफ वन, ये सब सेम ऑर्डर में रहेंगे, बस आर जो रिजल्ट निकलेगा वो अपोजिट ऑर्डर में निकलेगा। सब कुछ ट्रायंगल लॉ में भी, ट्रायंगल लॉ में भी ये था, ये, ये सेम ऑर्डर में रहते थे, बस आर जो रिजल्ट निकला था वो अपोजिट ऑर्डर में निकलेगा। ओके, यहाँ पे भी इजीली लिखा हुआ है कि, अ, F one, F two, F three, F four is making an open polygon in same order in first figure and R is the resultant force which is the closing side of the polygon. मतलब आर जो है वो क्लोज करेगा पूरे पॉलीगन को, क्लोज, क्लोज करेगा, क्लोज साइड होगा पॉलीगन का इन अपोजिट ऑर्डर। ओके, बहुत इजी है, पर ये सब ना Graphical Method ये ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता। कोसाइन लॉ मेथड जो है एक मतलब Analytical Method है, उसमें हमारा मेन फोकस रहेगा, वो हमारा प्रॉब्लम सॉल्विंग में यूज़ किया जाता है। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो make sure you subscribe and like my channel, and next video में हम जानेंगे Analytical Method के बारे में। Thank you, thank you. And अगर आपको ये PPT और हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप पिन कमेंट सेक्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, और engineeringmechanics का Playlist भी मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से उसे विजिट कर सकते हैं। Thank you.